पप्पू के दानवीर ने की मदद अपने दूनों हाथ योवा चुपी तन्हू की मदद को सामने आई पप्पू यादप के दानवीर लिया उसके पढ़ाई का जिम्मा राजू दानवीरने की सरकार से अपनी तन्मू जैसी चात्रों को प्रूटसाहित करने के लिए सरकार बनाई यूजना सनूवा खान के साथ सुधानशु रंजन की रिपोर्ट पतना तीन सिंदवर दो हजार इकीस बाधाओं को चुनोती मानते हुए उसका डटकर मुकाबला करने वाला व्यक्ती ही जीवन में सफल होता है अपने दोनों हाथों को गवा चुकी फुलवारी शरीफ में रहने वाले तन्नू इस बात को चरितार्थ कर रही है जिसकी मदद को आज जन अधिकार यूबा परिशत के प्रदेश अध्यक्ष राजु दानवीर जाप अध्यक्ष पप्कु यादव के निर्देश पर उनक के लिए शिक्षा मंत्री एवं सरकार से योजना बनाने की अपी भी की इस मुलाकात के दोरान हमारे साथ जन अधिकार यूबा परिशत के महासचे व्रतिकांत कुमार मीरज और फ्ललन सिंग अमरनात साहव अन्य साथ ही मौजूद थे यह तन्नू जी है यह दसमी क्लास में पढ़ती है 2004 में क्रेंट लगने के कारण इनका हाथ दोनों काड़ना पढ़ गया और इस्थिती यह है कि पढ़ने में इनको बहुत मने मन लगता है और यह कुछ बनना चाहती है और इस्थिती यह है कि बहुत आर्थिक रूप से भी बहुत कमजोर है सारीविक रूप से तो आप देखी नहीं कि दोनों हाथ कटा हुआ है तो इस प्रस्थिती में एक ख़वर पता लगने पर आधरनिये पपु यादव जी के निर्देशा नुसार हम लोग पहुंचे है और इनको पढ़ने का पाठ समागरी दिया गया है बैक कॉपी कलम जो भी होता है और साथ में 15,000 रुपे का आर्थिक मदद दिया गया है साथ में जब तक पढ़ना चाहेंगी इनको टोटल खर्च दिया जाएगा इनको पढ़ाई में कोई कमी नहीं रखा जाएगा इनके स अपने जरूर पूरे होंगे और मानिये सिच्छा मंत्री जी से हम अपील करेंगे कि वैसे लड़के को भी आप देखिए सपोर्ट कीजिए जो आर्थिक रूप से सारीरीक रूप से दोनों से कमजोर है वैसे लोगों को आप प्रस्नली हेल्प कीजिए अपने सरकारी कोटे में हेल्प कीजिए आधरनिये सिच्छा मंत्री जी राज सरकार सभी से हम अपील करेंगे कि ऐसे लोगों को ऐसे जितने भी बिहार में लोग बच्चे हैं जो सपना पूरा करना चाहते हैं और वो हर तरह से कमजोर हैं उनको देखकर सपोर्ट करना चाहिए जन अधिकार पा करना चाहिए